सब्सक्राइब कीजिए रभी वर्म मैज्स यूटूब चैनल को दवाएए बेल आइकन घंटे को नए नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए कैसे हैं आप सब मैं खुशी रभी वर्म मैज्स यूटूब चैनल पर आप सभी का हादिक स्वागत करती हूँ जैसा कि आप लोग जानते हैं कि यह जीयस की ट्रिक वीडियो है इसमें हम आप लोगों कुछ नई ट्रिक बताएंगे जो हमारे एक्जाम की द्रिष्ट से महत्पूर है जो अक्सर पूछा ही जाता है तो उसी के इसी को नजर रखते हुए हम आज बाबर के द्वारा लड़े प्रमुखियूद के बारे में पढ़ेंगे और हुमाईł द्वारा लडे गए परमुखियूद के बारे में जानेंगे अकिन खरते हैं तो आईए देखते हैं इसे कैसे आसानी होगी तो आईए देखते हैं अपने इस ट्रिक को देखे यह हमारी आज की ट्रिक है पान खा घर चल पान तो सब आम बात है पान ज्यादा तर लोगों को पशंदी होता है तो पान खा घर चल पान खा के घर चलो तो ऐसा याद ही रहेगा याद ही रहता है तो इससे हम कैसे अपनी ट्रिक को इस पर अपनी ट्रिक कैसे वैठाइएंगे कैसे इसको हम याद कर रखेंगे आएज देखते हैं तो पान खा घर चल तो पान मतलब क्या होता है पानी पत पान मतलब पानी पथ का पर्थम युद ये कब हुआ था ये हुआ था पंदरा सो 26 इसबी में में तो एक पान से देखो पानी पत्का पर्थम युद ये कब हुआ था पंदरा सो 26 में और दूसरा हमारा है खानवा का युद ये दूसरा है खानवा खा मतलब खानवा ये खानवा खानवा का युद्धू ये हमारी एक्जाम में अक्सर पूछी लिया जाते हैं और ये कब हुआ था ये हुआ था 1527 इस भी में ठीक है और ये किनके किनके बीच हुआ था ये भी आप लोगों को बताते चले ये हुआ था बाबर इबराहिम लोदी ये हुआ था बाबर और इबराहिम लोदी के बीच ठीक है और खानवा का यूद जो है वो किसके बीच हुआ था वो हुआ था बाबर वा राणा शांगा के बीच यह हुआ था राणा चाल मतलब क्या होता है चंदेरी का यूद यूद ये हुआ था ये हुआ था 1528 मतलब कि 1528 इस भी में और ये हुआ था बाबर वा में नी राई के वीच इनके मद्ध हुआ था ठीक है और घर मतलब घागरा का यूद घागरा का यूद ये हुआ था 1529 और ये किस के बीच हुआ था ये आ हुआ था बाबर ये हुआ था अफगान सेना के मद्ध ठीक है देखिए इसको हम सिर्फ इतना याद करने से पान खा घर चल इतना याद करने से हमें ये सारे युद किलियर हो जाते हैं यानि कि पान खा घर चल इसका मतलब पान मतलब पानी पत का प्रेत Christmas घर आनशे मतलब खानवा का युद चल मतलब चंदेरी का युद और घर मतलब खागरा का युद और इसको हमें देखिये सण कैसे हमें किलियर करना है तो ये को यह संब हमारा के लियर करना है देखो 26 27 28 29 तो एक यह कर लिने से उसके बाद सेरियल याद हो जाते हैं एक के बाद एक हमने क्लियर हो जाता है ठीक है तो देखिया मद्ध्यू था बाबर वाइबराहीम लोदी खानमा का यूध्यू के मद्ध निरा के बीच और घागरा का युद ही हुआ तो अप लोगों को मजाया और इसी भी लगा होगा थोड़ा बहुत तो इसी जरूर ही लगा होगा क्योंकि ऐसे याद करने में और ट्रिक से याद करने में जादा ना सही पर थोड़ा बहुत अंतर जरूर आ जाता है और हमें जाद चीजे जल्दी याद हो जाती है सब्सक्राइब कीजिए रभी वर्म मैट्स यूटूब चैनल को और दबाईए बिल आइकेन घंटे को नया वीडियो सबसे पहले पाने के लिए हुमाई द्वारा प्रमक युद्ण लड़े परमक युद गए थे क उनको हम कैसे याद करेंगे तो हमारी कलास में हमारी कलास्मेट कोई चोर है उसने कोई सामान चुराया है तो इसका सखेट मानलो उसने परमक consent आप यूर्षा वाम शामान सब्सक्राइब ओताथ कर सकते हैं तो कि इससे अम ऍपनी तो कैसे ये दिखके तो इसको भाइण कि याद करेंगे तौन एकर दिकितनी आसानी से हैं प्रेकलेगे मुइंस कि वा более कि को देवराई का युद और ये कब हुआ था ये हुआ था 1535 यानि कि 1531 और दूसरा चोर मतलब 14 का युद चोशा का युद और ये कब हुआ था ये हुआ था 1539 ठीक है ये हुआ था 1539 में और बा मतलब विल ग्राम का युद और ये कब हुआ था ये हुआ था 50 ये हुआ था 1540 में और सर मतलब सरहिंद का युद सर मतलब सर हिंद का युद और ये हुआ था 1545 में ठीक है देखिए हम एक लाइन याद करने से हमें ये सारी चीजे याद हो जाती हैं देव चोर बासर देखो देव चोर बासर तो देव मतलब क्या होगा देव राई का युद चोर मतलब चोसा का युद बा मतलब बिलग्राम का युद सर मतलब सरहिंद का युद और इनको इनका सन भी याद रखना क्योंकि ये जरूर ये मतलब जरूर ही पूछा जाता है की चोर सा खायु दुक कब हुआ था किस सन में हुआ था तो हमें अगर ये हम याद कल लेते हैं तो हमें हर्षवरधन द्वारा जीटे गए पंच परदेश अक्सर पूछ लिया जाता है हर तो हम को हमान से थे थे रहें आधर खेंगे किन सब्स catastrophe अगैसे कभी कि दोस्तों में लड़ाई ही हो जाती है किसी दोस्तों को किसी आक्सर जादा देखो लोग गैंक बना लेते हैं है न ऑर जाद ही होता है तो कुछ किसी अगर दूसरी गैंक के दूसरी यहां वालों ने एक लड़के को किसी को अगर मार दिया गरती से तो ओए हो सकता है तो इस पक्का मिलुंगा अगर नहीं पता चल रहा है तो आइए हम आपको बताते हैं हैने देखते हैं इसे उसे तो बा मतलब क्या होगा? बा मतलब होगा पंजाब क्या होगा? पंजाब पंच परदेशों में से कौण एक पंजाब था और का मतलब होता है देखिए कान कुपज ठीक है ये तो इन पंच परदेशों में से एक ये भी था ये ये था कान कुपज और जो तीसरा था मी से हमारा क्या होगा मिथिला एक ये भी था उसमें उन पंच परदेशों में और एक था कौन सा मिथिला मतलब यहां ला न लेके इसकी ये उ की मात्रा ये ली गई है तो उसे क्या होगा उडिशा ये थोड़ा ध्यान देने लायक है क्योंकि ये डारेक्ट उस अच्छा से नहीं बना है ये थोड़ा मात्रा शे बन गया है उडिशा और ये लास्ट में हमारा क्या आएगा गा गा मतलब गोण परदेश ठीक है गोण तो ये हमारा हो गया गोण परदेश ये हमारे हो गए इनको देखो हम कितनी आसानी से याद कर सकते हैं और इंपोर्टन भी है तो देखिए मिलूँगा कोई भी होता है कोई होता है कहीं ऐसे मिलना तो ठीक है बला पक्का मिला ठीक हम आउचा हो गई जच्जांदा परदेच्श मिले ना मिले यह उनकी मर्जी है पर पक्का जरूर कह देंगे भाई पक्का मिलूंगा तो उसी पहरा हमारा ये पक्का मिलूंगा तो पा मतलब पंजाब का मतलब कानने कुप जो मतलब उड़ीशा गम मतलब गोर्ण प्रदेश यह पांच प्रदेश थे जो हर्श वर्धन द्वारा जीते गए थे हर वर्ष वर्धर ने यह जीता था युद्ध में इन पांच प्रदिशों को इनको आप लोगों को यह पसंद आया होगा और अगर नहीं आया है तो प्लीज हमें कमेंट करके कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप लोगों को यह ट्रिक कैसी लग रही हैं मजा आ मारे लिए एक दम नहीं होगी तो बस इतना ही बाई बाई यूटूब चैनल को दवाएं बेल आइकन घंटे को नए नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए